देवियों के मंदिर अधिकतर पहाड़ों पर ही हैं। कभी सोचा है कि आखिर इसके पीछे क्या कहानी है? चलिए जानते हैं। भारत में हिंदू धर्म की ज़्यादातर देवियों के मंदिर पहाड़ों पर बने हुए होते हैं। अगर आपने गौर किया होगा तो भारत में देवियों के जितने भी प्रमुख स्थान हैं वह सब के सब पहाड़ों पर हैं। फिर चाहे वह जम्मू में माता vaishno Devi का मंदिर हो या फिर गुवाहाटी में माँ कामाख्या का मंदिर हो या हरिद्वार में मनसा माता का मंदिर हो या फिर बस बनसंकटा में कालिका माता का मंदिर हो, इन सभी मंदिरों में माता पहाड़ों पर विराजमान हैं। आखिर क्या कारण है कि देवियों के सभी मंदिर पहाड़ों पर होते हैं? चलिए जानते हैं इसके पीछे की खास वजह। यह धार्मिक कारण कहा जाता है। वेद पुराणों में सृष्टि की मूलभूत रचनाओं के बारे में बताया गया है। पंचतत्व से यह धरती बनी है और पंचतत्व में ही विलीन हो जाएगी। यह पांच तत्व हैं जल, वायु, अग्नि, भूमि और आकाश। वेदों और पुराणों के अनुसार इन पांच तत्वों के पांच देवता भी हैं। भूमि के देवता है भोलेनाथ शिव, वायु के देवता है विष्णु जी, जल के देवता है गणेश जी, तो अग्नि के देवता है अग्निदेव और आकाश के देवता है सूर्य। माता दुर्गा जिन्हें शक्ति का रूप कहा जाता है, उन्हें इन सबसे सर्वोपरि माना गया है। पहाड़ों को धरती का मुकुट और सिंहासन भी कहा जाता है, इसलिए अधिकतर देवियों के स्थान पहाड़ों पर हैं। एक कारण यह भी माना जाता है, दरअसल ऊंचे ऊंचे पहाड़ों पर देवियों के मंदिर होने के पीछे यह भी माना जाता है कि पुराने समय में साधु संतों को इस बात का अंदेशा था, इंसान जितनी भी समतल जमीन है उसे अपने इस्तेमाल में ले आएंगे और कहीं पर भी एकांत नहीं बचेगा, क्योंकि जब साधना और ध्यान करने के लिए एकांत बेहद जरूरी होता था। ऐसे में पहाड़ों को देवियों का स्थान बनाने के लिए उचित समझा गया और ऊंचे पहाड़ों पर वातावरण भी शुद्ध होता है, तो साथ ही वहां जाकर सकारात्मकता का भी अनुभव होता है, इसलिए देवियों के स्थान पहाड़ों पर है। इन देवियों के मंदिर है पहाड़ों पर। पहाड़ों पर देवियों के मंदिर की बात की जाए तो सबसे मुख्य मंदिर है माता vaishno Devi का, जो जम्मू में है। तो वहीं इसके साथ ही गुवाहाटी में बना हुआ है कामाख्या देवी का मंदिर, जो श्रद्धालुओं के लिए बेहद आस्था का विषय है। हरिद्वार में माता मनसा का मंदिर भी पहाड़ों पर ही बना है। भले ही यह मंदिर ऊंची चोटियों पर बने हो, लेकिन यहाँ आने वाले श्रद्धालुओं की संख्या में कोई कमी नहीं होती। हर साल यहाँ हजारों की तादाद में श्रद्धालु आते हैं। गाइस, इसके पीछे का एक कारण ये भी है कि पहाड़ों पर जितने भी देवी हैं उनको कहीं ना कहीं किसी ना राजा या किसी व्यक्ति ने उनके सपने में आकर आदेश दिया है देवियों ने, और फिर जाकर उनकी स्थापना की गई है। उन्होंने बताया है कि मैं यहाँ हूँ और मेरी स्थापना यहाँ की जाए, तो इस तरीके से भी कई देवियों की स्थापना की गई है, वो भी पहाड़ों पर। हे गाइस, ये इंटरेस्टिंग फैक्ट आपको कैसे लगा comments में ज़रूर बताएगा, और ऐसे ही इंटरेस्टिंग जानकारियों के लिए इस चैनल को करें like, subscribe and share. Thank you.